हलो फ्रेंड आएम डॉक्टर हर्षद रावल अब्डी होम्योपैट्स और मेरी चैनल में आपका स्वागत है मित्रों आज का वीडियो में हम आपको साथ बात करेंगे इन्फर्टिलिटी इसमें भी मेल इन्फर्टिलिटी का क्या कॉज होता है और इसमें कौन से फूड होते हैं कि जैसे तुम्हारा स्पम काउंट और मोटालिटी एन्हेंच हो जाए और कौन से बेस्ट फूड है जैसे आप घर में भी खा सकते हैं इसमें कौन सा योगा कर सकते है और इसके लिए जो बेस्ट हुमियोपतिक मेडिसीन है इसके बार में हम बताएंगे वित्रों लाइब दस से पंद्र साल में लोगों की जिनकी फास्ट हो गई है क्यांकि अभी इंटरनेट फास्ट हो गया है हमारा वर्थ स्ट्राइल फास्ट हो गया है और बैठे बैठे हमको काम करने का होता है और लॉंग टर्म हम बैठे रहते हैं और सारी दिक्ष्रम कम हो जाता है तो देखन दिरे जो मेल में फर्टिलिटी बच्चा पीदा करने की जो शक्ति होता है एक कम हो जाती है दूटी इसके फास्ट लाइट में सारे दिन बैठेंने करेता है लॉंग टम उसको लेट नाइट जागने की आदत होती है लेक आप एक्सराइज होता है हमारा फूड में भी कोई ऐसे शक्ति नहीं रही है क्यांकि जो फूड है या फूड में कोई नुट्रिशनल वैल्यू नहीं है तो सरीर तो टेंपररी तो काम करता है अपन जुसको लिए जो माइक्रो प्रिश्क嗎 वोन को पर किता सब्सक्रों करें होकि देरे देरे कम हो जाती है तो जिसको हम मेल लिस्ट इंफेटीटी बोलते हैं और मेल हेल भी बोलते में इन फर्टीटी में बहुत सारे डीजियां चाहिते हैँ जीसे हो घो बोलते हैं और निल स्पंप्काऊंट इसको 0 स्पंप्काऊंट या Izotispermia बोलते है कई बार low-sporm मॉटिविटी होती है स्पंप्काऊंट तो ज्यादा होता है पर इसमें yellow sparm कम होता है कई बार पॉर्स पाँन तो अच्छा होता है अपंड मोटी डिटी कम होती है कई बाद मोटी डिटी अच्छी होती है तो स्प्रम काउंट कम होता है तो इन्सक्षी को कॉस्ट करेंगे तो एक वजय से इन्फर्टिलिटी का प्रॉब्लम रहा है तो आप इस में से 25 परसंट आईसी मोटिलिटी है और आईसे जो गेस होता है उसको आप थोड़ा फूल एहनेंज करते हैं और साथ में आप आल्टिनेटी मेडिसिन ओमियोपतिक दवा लेते हैं तो आप मेल इन्फर्टिलिटी या म मेल हिल्थ में से बाहरा सकते हैं तो हमने मोटा मोटी बता है कि जो जीनिटिक कॉस होता है आपका फैमिली में और पेरेंट में या आपके वाइब बेन में कई बार बच्चा लो या लॉंग टाइम के बाद मेरेज के बाद आता है तो यह भी कारण हो सकता है के बार आपको कोई Sexual dysfunction हो जीकुलेशन का प्रोब्लेम हो इसके कारण भी हो सकता है के बार सेक्चु tournaments होने के कारण आपift रिलेशन्स इप नहीं कर पाते पत्मी के सात तो उसका भी कॉछ का निम्ति की सकता है के वार over radiation के कारण या चोटतीयमर में diabetes एर bang john के कारण भी आपको में धeffल्ठ एडियार मिल का जो inh scores का problem हो सकता है। कई बार एसे कारण में आप थोड़ा घुड़ में आप ठोड़ा चेंजिस करता हुआ। थोड़ा योगा करते हैं हम आज डिसकस करते हैं या एड कर देते हैं तो यह आपको जल्दी में हिल का प्रॉब्लेम सॉल हो जाता है जैसे लो स्पर्म काउंट है जो प्रॉब्लेम है इती हो सकता है तो पहले तो अमुक प्रकार के जो फ्रूट है आप फ्रूट ज्यादा खाओ तो इसमें आपको जो माइक्रो न्यूट्रिन मिलना चे वो शरीर को मिलेगा जैसे बनाना है और प्रमेगेनेट है या ओरेंज है या आप मैंगो है इसमें ओमेगा 3, B12, विटामिन C ज्यादा त होती है तो लाइपेन हमारा जो सेक्ञेवल इंस्याट को स्टेमिलर्न करता है है और हमारा ब्रीण में से इसमेली था होरूमों और नुचवर्पन cord को बैलेंस करता है और जो आपको इंटर्नल को स्टे वज़े से जो है उसपर मिया होता है वो प्यौर हो जाता है और एफ जो वीटामीन होता है वीटामीन हीजर में कॉस्स तो आप जो ऐसे फूड आप लेते तो आपको यह लाइप इन आपका सरीर को हुर्मोन को बैलेंस करता है और एफसे जैलेच को नॉर्माल करने की कारेश्रमता रखता है आप सेकेंड इंग कई वीजिटेबल है जैसे स्पिन्यांच है और जैसे टमाटर है या आप पनवल की सब्जी ले सकते है या आप कोई भी पत्ते वाली जो सब्जी है इसमें लाइप इन की मात्रा विटामीन ए ओमेगा सिक्स क्रियेटिमीन या आपको जो भी फर्टिलिटी के लिए होर्मोन्स चाहिए और विटामीन चाहिए या माइक्रो नीट्रीन चाहिए यह हमको लेफी विजिटेबल और विजिटेबल में से मिलता है तो आपको यह परपूर मात्रा में खाना चाहिए खाने के रोज आप 200-300 ग्राम फ्रूट खाईए 400-500 ग्राम सुबह से सा iper होती होती है ये हमारा इंफर्टिलिडी का रिपैड करने में बहुत शक्षं समस क्यां कैम चुणके कुद्रत्र्त आप विटामिन लेके तो कुद्रत के साथ एफिलेट जली हो जाता है जो नट्स होते हैं जैसे वालनट्स है बदाम है पिस्ता है काजू है इसमें ओमेगा 6 ओमेगा 3 ज्यादा होती है और यह हमारे जो गुपतों को में सर्कुलेशन भी बढ़ाता है होर्मोन्स भी नॉर्मन करने में एक शक्षम होता है तो खुराक में डट्स का भी प्रयुक्त ज्यादा करना चाहिए मित्रों जे लोग नॉन वेजिटेरियन है यह एक्स खा सकते है कही एक्स में प्रूटिन और सेलेनियम ज्यादा होता है और वोस्टियर कई बार आप सीफूड खाते है जो लोग नॉन वेजिटेरियन है यह खाने में फीश और ऑस्टर का प्रयुक्त ज्यादा कर सकते है तो इसमें भी जो हमारा फर्टिलिटी या मोटिलिटी बढ़ाने की कार्यक्षम था मित्रों आपको जो चॉकलेट स्लवर हो तो आपको डार्क जतितल के मेंट्रों करने में मन शांत रखने में एंजाइटी दूर करने में आस शक्षम होता है मैं इस में आप सम ऻोंफ पूड भी है जैसे गार्लिक है जैसे आप आप है ईल्टि करता है और अनसी हैं तो यह जो फूड होता है इ believer हमारा सरीर को जो हमारे जो सेक्शल और है उसको stimulant करता है blood circulation बढ़ाता है और उसकी strength बढ़ाता है तो जिन लोगों को यह नॉर्मल प्रॉब्लेम है इंफर्टिलिटी यह में हिल का यह फूड आप जरूर कंजून कर रा चाहिए वित्रो योगा में पांच योगा मैं आपको बताता हूं या फिगर में भी देश सकते हो यह जरूर कजिए एक एक मिनिट दो दो मिनिट किजिए क्यांकि यह योगा हमारे ग्रो प्रॉब्लेम से आपको शेक्शो रिलेटेड या आपकी प्रॉब्लेम मेल हेल या मेल इंफर्टिलिटी का यह शॉल्यूशन करने में बहुत सक्षम है और इसे धिरस से प्रयोक करना चाहिए यह रातो रात नहीं हो सकता है आप एक दो मिना ती मिना और लाइप में भी सबसे अच्छा है सबसे पहले में आपको फिगर में बताता हूं जिसको पस्यम होताना असान बोड़ते हैं पर लंबा करने का या अलगू ठाड़ाने का यही करने से आपकी ग्रोइन एडिया में सर्कुलेशन बढ़ता है और सेक्शल फंगर एक्टिव हो जाता है रिधिम की दवा लेते हैं तो यह कंट्रोल में रहता है अपड़ होर्मोनिकल कंट्रोल होना चाहिए और सरीड का जो वाजा ठीक बजना चाहिए वो नहीं बचता है तो योगा मेंटली एंड फिजिकली स्ट्रेंथ बढ़ता है तब योगा का सहरा लीजी तो सबसे पहले पस्तिव का कॉम्परेशन चाहिए इससे तुम्हारी इंटर्नल और अर्गन स्ट्रॉंग बनता है और इससे आपका जो ब्लॉड सर्कूलेशन इरीया में बढ़ता है घ्ञान तन्तु नतु का रिदम बढ़ता है तो पेट का जो ओरमन से कबजिया दूर होता है वाजी दूर हो जात जब दूसरी exercise देखो तो हाथपेर की exercise जाता है Central Ovia City की exercise नहीं है देखो हमारा रुश्षी मुन्जी ने कितना अच्छी तरह हमको एक गिप दिया है हम वो फॉलो नहीं करते हैं और हम जीम में और युगा में नहीं जाते हैं और जीम में जाते हैं बॉडी बिल्ड बनाते पर हमारा पेट को ठीक नहीं कर पाते हैं पेट आइसा है तुरंद बार आ जाता है इसे आपका लड़ सर्कूलेशन से उपर नीश हो जाता है तो इसमें वाग पीट कप को शमन करता है और ब्लड शर्कूलेशन बढ़ाता है और शक्तीकों एंच करता है कि थाड़ थिंग है मयूरासन करना बहुत मुश्किल है चता भी आप ट्राइब कर सकते तो मयूरासन भी आप दोनों हाद से सेंट्रलाइज लोकेट करने का है यह बहुत अच्छा असन है हमारा सरीर में ऐसा बुला जाता है कि जो स्पाइनल कॉण है उसको सौट अगा स्ट् पैर का मुमेंट भी ठीक होता है और चीद आपका हेल बन्ता है और मिल थीक करता है में तो लास्ट डिस्फंक्शन का हो या बच्चे होने में कुछ तकलिफ हो पेइनफुल कोटस हो रिलेशन सी पच्छा नहीं रही हो मेंटल याप डिस्टब रहते हो तो सब कुझे फूड योगा एंड हुम्योपतिक मेडिसीन आपको मेंटली एंड फिजिकली स्ट्रेंथ बढ़ाता है मित्रों वीडियो अब बहुत लंबा हो जाता है इसलिए मैं आपको पास इच्छा जो हुम्योपतिक की दवा है यह में हिल के लिए यूज करता है तो मैं आपको शौट में समझा देता हो तो एगनस कैक्स्टस नाम की एक अश्वगंदä अश्वगंदा मतों इंचर हुम्योपतिक में है और आप जो जानकार होत है तो आहिरूदिक शॉप में से भी अश्वगंदा का पावडर आदी चमत जो अश्वगंदा लेना चाहते तो भीचो वउन गुणा पानी में लेना चाहते हैं तो यह अधी चमच थोड़ा गी में डाल के सुदशान गरम पानी के साथ आप चाट सकते हैं हनी के साथ भी मिक्स करके ले सकते हैं और यह सब कुछ दबा बताया और आप योगा करोगे तो आपका जो मेल हेल का प्रॉब्लेम है या मेल इंफर्टिविटी का प्रॉब्लेम है या आपको सेक्शुल रिलेटेट कोई भी प्रॉब्लेम है यह प्रॉब्लेम क्यों हो जाता है तो भी मित्रोब मेने 35 साल में बहुत सारे पेशन्ट देखा है और हमने एविडेंस बेज कई वीडियो हमारे यूट्यूज चैनल में भी डाला है 600 जीतना हम हमारा वीडियो है आप ज़रूर देखना और आप एजुकेट रह सकते हैं तो फिर भी आप कुछ ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं तो हमारा जे दिया हुआ नंबर से हमको संपर कर सकते हैं थैंक्यू गश्यू अ